नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। देखिए, आज हम जिस विषय पे बात करने वाले हैं ना, ये इंपॉर्टेंट है और Sushant singh rajput के केस में सबसे अहम होता है, इसके ऊपर बात होनी चाहिए। आपको समझना पड़ेगा कि क्यों आज जो हम बात करते आए हैं, जो इतने डेवलपमेंट हुए हैं और जो इतना सुशांत के केस को दबाने की कोशिश की है, उसमें यह भी एक सबसे अहम कड़ी है जो कि है रूप कुमार। तो आप समझिए, Sushant singh rajput के केस को दो साल हो चुके हैं और ऐसे में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आज एक व्यक्ति निकल के आया जब सीबीआई सो चुकी थी, सीबीआई कुछ कर नहीं रही थी, सरकारें सो चुकी थी, तो एक कूपर अस्पताल के अंदर का व्यक्ति निकल के आता है और वो कहता है कि यहाँ पे सुसाइड नहीं मर्डर है। अब हम सबने देखा कि डॉक्टर कैसे लिप्त थे और इतना ही नहीं, जब सीबीआई आई तो डॉक्टर सुधीर गुप्ता किस तरह से लिप्त थे। ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि सीबीआई के डॉक्टर खुद किस तरह से काम कर रहे थे, पूरी कूपर अस्पताल के लिए बैटिंग कर रहे थे। तो ऐसे में जब ये पांच डॉक्टर जिन्होंने पोस्टमार्टम किया, ये लिप्त होने का उन्हीं का व्यक्ति आके पूरा पर्दाफाश करता है, तो ऐसे में एक डर आता है। और वो डर क्या है, मैं आपको थोड़ा सा पास्ट में ले जाता हूं। आपको ध्यान होगा, एक व्यक्ति और आया था जिसने कहा था मैं हेल्पर था, यानी कि सुशांत की बॉडी को ले जाने का मैंने काम किया था कूपर अस्पताल में। और अगर इस चीज को हम करीब से समझे तो उसके बाद जब इसने मीडिया में आके सारी चीजें कह दी थी, तो इस व्यक्ति के ऊपर अटैक किया गया था। किनके द्वारा? कूपर अस्पताल की जो एम्बुलेंस के जो लोग थे, जो स्टाफ था, उन्होंने उसके घर पे जाके उसको पीटा, वीडियो बनाया जो मीडिया में दिखाया भी गया, डीएनए में ये दिखाया गया था जी पे। तो अब आप समझ लीजिए कि क्या पूरा मामला रहा था, किस तरीके से चीजें संचालित की गई थी कि Sushant singh rajput के लिए कोई भी अगर अंदर का व्यक्ति जो उस टाइम पे मौजूद था, जिसने बॉडी देखी है, वो अगर कुछ भी बोल देता है कि पैर में फ्रैक्चर था या कुछ भी ऐसी चीज जो ये बताए कि कहीं पे साजिश है, सुसाइड नहीं मर्डर है, तो उस व्यक्ति को पीटा गया, उसकी बात को दबाया गया, उसे झूठा कहलाया गया। तो ऐसे में अब इन व्यक्ति का निकल के आना बहुत ही चिंता का विषय भी हो जाता है। क्यों? क्योंकि इनको सीबीआई की तरफ से अब तक नहीं बुलाया गया है, ना इनसे पूछताछ की गई है। सीबीआई तो मैं बहुत क्लियर बता दूं सो चुकी है। जिस व्यक्ति को मतलब एक अहम विटनेस के तौर पे आया जो उस टाइम पे कूपर अस्पताल में उपस्थित था, इनका जो बयान है सीधे उन डॉक्टर्स के ऊपर जाता है जिन्होंने पोस्टमार्टम किया। अब आप समझिए इतना इंपॉर्टेंट ये यहां पे कड़ी है, लेकिन इनको सीबीआई ने अभी तक बुलाया नहीं है पूछताछ के लिए, इनसे स्टेटमेंट लेने के लिए। और सबसे शर्म की बात है कि आज तक सीबीआई ने इनसे प्रश्न किया ही नहीं। ये मेरे को तो ये समझ में आता है COOPER HOSPITAL से भी फिर क्या किया होगा। आप डॉक्टरों से जाके पूछे, क्या प्रश्न पूछेंगे जब वहां पे जो स्टाफ उस टाइम पे उपस्थित था उनसे आपने नहीं पूछा। और ये व्यक्ति बता रहा है कि वीडियो नहीं बनाया। जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि एक हाई प्रोफाइल केस है, उस दिन कहते हैं पांच डेड बॉडी आई थी कूपर अस्पताल में, जिसमें से एक Sushant singh rajput की थी, एक सेलिब्रिटी की बॉडी है जिसका आप पोस्टमार्टम कर रहे हो और आप उसकी सिर्फ फोटोज लेते हो।
और वीडियो नहीं लेते जिसमें ये कह रहे हैं कि सुशांत की पैर की हड्डी टूटी हुई थी, उनके शरीर पे चोटों के निशान थे। अब सुसाइड करने में ना चोट लगती है ना पैर की हड्डी टूटती है, राइट। तो ऐसे में क्या इनको पहले मारा गया, उसके बाद इनके गला घोट के ये प्रूव करने की कोशिश की गई कि इन्होंने सुसाइड किया। ये बहुत क्लियरली दिख रहा है, जिसके ऊपर हमने बात भी की और अब एक अंदर का ही व्यक्ति आके बोल रहा है, जिसके बाद भी सीबीआई को जू नहीं रेंग रही है। रेंगेगी, आप ये मत चिंता करिए कि नहीं रेंगेगी, रेंगेगी, बट पॉइंट ये है देर ना हो जाए। अब महाराष्ट्र सरकार ने प्रोटेक्शन दी है, बट शर्म की, मतलब मैं क्लियरली कहूंगा शर्म की बात लगती है मुझे कि मुंबई पुलिस ही प्रोटेक्शन दे रही है। वो मुंबई पुलिस जो Sushant singh rajput के केस में पंचनामा जो क्रिएट की, उसमें सुशांत की हाइट ही कम कर दी। सुसाइड का केस बताया ना आपने, और उसमें पंखे से लटकने का आपने बताया कि सुशांत ने पंखे से लटक के जान दी। तो आप इसको समझिए, जब बेड से पंखे की हाइट ही छह फीट नहीं है और सुशांत की हाइट छह फीट है, तो आपने सुशांत की हाइट ही कम कर दी। ये तो मुंबई पुलिस थी क्राइम सीन पे कि सुसाइड प्रूव करने के लिए सुशांत की हाइट कम पंचनामा में शो कर दी है कि सुशांत की हाइट कम थी तो डेफिनेटली सुसाइड हो सकता है। और पैर की हड्डी टूटी हुई है, कहीं पे मेंशन नहीं किया, अब अंदर के लोग आके बता रहे हैं। इतना ही नहीं, आप ये भी समझिए, सुशांत की बहन पहले भी बोल चुकी है, अब भी बोली अभी रिसेंटली कि जब मीतू सिंह सुशांत के घर पे उपस्थित थी, सबसे इंपॉर्टेंट है जो मुझे, मुझे लगता है कि सुशांत बोलते हैं कि जब दिशा सलियान का मर्डर हुआ, उनकी मृत्यु हुई, और जब ये न्यूज चलाई गई कि Sushant singh rajput की मैनेजर ने सुसाइड कर लिया, तो सुशांत के लिए बताया गया कि वो बिल्कुल इसके ऊपर चिंता में आ गए थे ना, बहुत चिंता हो गई थी उनको कि इस तरह की जब न्यूज चलने लगी तो डेफिनेटली हो जाती है, क्योंकि कभी वो सुशांत की मैनेजर रही नहीं, मुश्किल से एक बार मिली होंगी, दो बार की कुछ बात रही, लेकिन मैनेजर कभी नहीं उन्होंने सुशांत के काम को हैंडल किया। तो यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि आखिर फिर आप क्यों इस चीज को प्रमोट किए मीडिया ने पूरा अच्छे से कि Sushant singh rajput की मैनेजर, ठीक है, और उसको अगर और आगे हम देखें तो एक सप्ताह बाद सुशांत की भी आत्महत्या दिखा दी आपने, यानी ये पहले दिशा की दिखाई कि वो डिप्रेशन में थी, फिर दिखा दिया सुशांत डिप्रेशन में थे, यानी कि ऐश्वर्या राय की मैनेजर नहीं थी दिशा, सुशांत की मैनेजर थी, क्योंकि मारना तो सुशांत को था। अगर सुशांत का कोई हत्या का कोई केस ही नहीं होता तो सुशांत की न्यूज नहीं चल रही होती, तब न्यूज चल रही होती ऐश्वर्या की मैनेजर या फिर सेलिब्रिटी मैनेजर। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट आ जाता है पॉइंट कि किस तरीके से सुशांत को टारगेट किया गया। सुशांत समझ चुके थे कि अब उनको टारगेट किया जा रहा है। अब ये फिर फिर वही चीज आती है जब narayan rane कह रहे आदित्य ठाकरे ने रेप किया किसका, दिशा सलियान का। ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि एक यूनियन मिनिस्टर इतना बड़ा दावा कर रहा है तो सीबीआई नार्को क्यों नहीं कर रहा उस व्यक्ति का? नार्को हो जाना चाहिए, क्या सच है क्या झूठ है सामने आ जाना चाहिए, बट अभी तक नहीं हुआ है।
पहली चीज। दूसरा कि वो कहते हैं अगर दिशा का रेप हुआ तो क्या सुशांत को पता था, राइट? क्योंकि डेफिनेटली Sushant singh rajput को जानकारी थी कि दिशा के साथ क्या हुआ है, दिशा को किस तरीके से किन लोगों ने हत्या की है। और वो अब आगे जब कह रही हैं सुशांत की बहन की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सब बताना चाह रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि अब वो उनको नहीं छोड़ेंगे, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते। बट क्या रहा कि उससे पहले ही, अब अब एक और चीज समझिए कि तब तक सुशांत को कुछ नहीं हुआ जब तक सुशांत की बहन मीतू उनके साथ उनके घर पे थी। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यानी कि अंदर का व्यक्ति लिप्त है कि उसको पता है अभी बहन है, अभी सुशांत के ऊपर अटैक नहीं करेंगे। जब वो चली गई, समझिए, जब वो चली गई तो हत्या कर दी गई सुशांत की। और फिर ये प्रूव कर दिया गया कि सुसाइड है। और ये भी प्रूव किया गया कि जब तक सुशांत उनके साथ थे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बहन के साथ थे, जाने के बाद उन्होंने स्टेप लिया तो डेफिनेटली बहन का कुछ रहा है लास्ट में। रिया तो आठ को ही चली गई थी। ये एक और इंपॉर्टेंट है कि दिशा की मृत्यु होती है, रिया चली जाती है। ऐसा क्या हुआ सुशांत को डेफिनेटली कुछ पता था, ठीक है, दिशा की मौत का राज। और जैसा कि कह रहे हैं कि दिशा के साथ मेरे को जो लगता है ना कि रेप उस दिन नहीं हुआ जिस दिन मर्डर हुआ है, रेप पहले भी हुआ है, ठीक है। ये जो मुझे लग रहा है इस केस को पूरा देखते हुए, इसके ऊपर मैं नहीं करता, सीबीआई आके जांच करेगी, सीबीआई बताएगी, बट अब एसआईटी बैठ चुकी है वो बताएगी। बट जो मेरे को लगता है इस इतने केस को इतना देखते हुए कि दिशा का रेप पहले किया गया, दिशा ने सुशांत को बताया या किसी अपने करीबी को बताया जो कॉमन फ्रेंड रहा, जो कुछ भी है इसमें, लेकिन सुशांत को पता था कि उसके साथ क्या हुआ। और जब हत्या हो गई तो फिर सुशांत समझ गए कि अब खेल बहुत ऊपर जा चुका है। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट एक कड़ी मुझे लगती है कि पूरी साजिश चल रही है। अब बात आती है कि roop kumar shah आ गए, उन्होंने बोल दिया तो क्या होगा, क्योंकि डेफिनेटली roop kumar shah को क्योंकि बचाना तो कातिलों को है, इतने अभी तक केस को पूरा दबा दिया, अब तक पूरा डिले कर दिया, तो आगे भी यही करना है। तो रूप कुमार को कैसे गलत प्रूफ किया जाए, तो उसके लिए अब ये क्या करेंगे, COOPER HOSPITAL के और लोग निकल के आएंगे। उस टाइम पे भी आए थे जब एक व्यक्ति ने आके कहा कि Sushant singh rajput को मारा गया है, हत्या है, अंदर ही कूपर के एक व्यक्ति का। तो अब वापस से आएंगे, कहेंगे कि भाई ये जो व्यक्ति है ये हमारे साथ नहीं है, और दूसरा ये कि हम तो जानते ही नहीं है ये कौन है और ये झूठ बोल रहा है, ये दो साल पहले क्यों नहीं आया? क्योंकि अब तो कुछ मंत्री लोग तो ये कहने लग गए कि इस विटनेस को ही गिरफ्तार करो, इसको अरेस्ट कर लो। आप सोचिए जो व्यक्ति आके ये कह रहा है कि सुशांत को जस्टिस मिलना चाहिए, मर्डर है, सुसाइड नहीं है, वो कह रहे हैं सुसाइड है, इसको अरेस्ट करो। यानी कि आप असलियत नहीं जानना चाह रहे, आप कातिलों को बचाने की हर संभव कोशिश कर रहे हो।
ठीक है, अब वही मैंने कहा प्रोटेक्शन Mumbai Police दे रही है उसको, तो ये भी एक थोड़ा मेरे को चिंता का विषय लगता है, क्योंकि Mumbai Police में कौन सा व्यक्ति ईमानदार है कौन सा नहीं है, अब तो ये भी बहुत डाउट हो जाता है कि किस पे भरोसा करे किस पे नहीं करे। मैं फिर कहूंगा कि कुछ लोगों से पूरी Mumbai Police बदनाम नहीं होती, बट जब बड़े बड़े अधिकारी ही लिप्त हों तो चीजें बिगड़ जाती है। परमबीर सिंह बैठे थे पुलिस कमिश्नर के पद पे, पूरी चीजें संचालित कर रहे थे, तो इतने बड़े पद पे बैठे हुए लोग, गृह मंत्री अनिल देशमुख जो इतने बड़े पद पे बैठे थे, जो सारी चीजें संचालित कर रहे थे, पुलिस को संचालित कर रहे थे, सब करप्ट थे, तो बहुत बड़ा एक चिंता का विषय आता है। खैर अभी उद्धव ठाकरे की सरकार नहीं है, अघाड़ी सरकार नहीं है, तो एक उम्मीद है, बट देखना रहता है क्योंकि सब राजनीति से जुड़े लोग हैं, तो इन पे भरोसा नहीं कर सकते, ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो एक इंपॉर्टेंट जो मैंने सोचा आपको बता दूं कि Mumbai Police की सुरक्षा देना थोड़ा मुझे चिंता लगता है। यहाँ पे सीबीआई को संज्ञान लेना चाहिए, जल्दी यहाँ पे एंट्री करनी चाहिए, उस व्यक्ति को अपनी कस्टडी में लेके प्रोटेक्शन देके सीबीआई को देनी चाहिए यहाँ पे, और पूछताछ करनी चाहिए कि क्या है, और जो उसके बातें हैं उसके बाद फिर COOPER HOSPITAL के उन डॉक्टर्स को उठाया जाए, उनका नार्को किया जाए, आदित्य ठाकरे पे आरोप है उसका नार्को किया जाए, करना चाहिए। सीबीआई के पास पावर है, आप ये मत सोचिए कि इतने समय में सीबीआई ने कोई एविडेंस नहीं जुटाया, मजाक है, फिर तो मजाक है, झूठ बोल रहे हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि अब जो एक सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि अब इनका मकसद रहेगा कि इस व्यक्ति को झूठा प्रूव करो, कैसे भी कातिलों को बचाओ, सुशांत की हत्या नहीं हुई है, आत्महत्या हुई है, यही प्रूव करो और इस व्यक्ति को झूठा प्रूव कर दो। अब हो सकता है कल को इस व्यक्ति को इस तरह से टॉर्चर कर दिया जाए, धमकियां दे दी जाए कि इस व्यक्ति को आगे आके ये बोलना पड़ जाए कि मैंने तो पब्लिसिटी के लिए कैमरे पे आने के लिए सब काट, मैं ये कोई नई बात नहीं है, ये कह सकता है। क्यों? क्योंकि धमका दिया जाएगा हर व्यक्ति की फैमिली। आप उस व्यक्ति को अगर कैमरे पे देख रहे होंगे, जिस व्यक्ति ने आ, कोई ऐसा भी नहीं कि युवा है, एक अच्छी उम्र लिया हुआ व्यक्ति है, उसको कोई आवश्यकता नहीं है पब्लिसिटी करने के लिए, वो कोई यूट्यूबर नहीं है, वो कहीं पे सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंसर नहीं है कि उसको जरूरत है यहाँ पे आके लाइमलाइट लेने की। पहले इंपॉर्टेंट चीज, वो एक COOPER HOSPITAL में है जहां पे वो पोस्टमार्टम करते हैं, सारी चीजों में सहायक रहते हैं। तो ये एक समझने की चीज है कि अड़तीस साल का वो करियर बता रहे हैं अपना, तो बेवकूफ तो है नहीं, बहुत सारी डेड बॉडीज देखी है, बहुत सारी डेड बॉडीज पे काम किया उन्होंने, और वो Sushant singh rajput की डेड बॉडी, मैं आपको ये और बता दूं, ये जो सहायक होते हैं ना जिनका अड़तीस साल का करियर है, वो जो ये डॉक्टर्स होंगे इनसे ज्यादा का एक्सपीरियंस रखते हैं, इसीलिए तो चीड़फाड़ यही करते हैं शरीर की। उसके बाद डॉक्टर आ जाते हैं, वो देखते हैं और सारी चीजें, और फिर बाद में बॉडी को सिलते भी यही हैं। नॉर्मल मैं आपको बता दूं, ठीक है, ये ज्यादा एक्सपीरियंस रखते हैं, बट डिग्री डॉक्टर के पास है, इसीलिए बिकते भी डॉक्टर है। तो अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे सीबीआई आ जाए, जांच कर ले, जो आरोपी है उनको जेल में डाल दे। एक अच्छी उम्मीद जगी है, ये सोनी नहीं चाहिए।
ये बुझनी नहीं चाहिए, जो चिंगारी लगी है ना बुझनी नहीं चाहिए, इसको आगे बढ़ाना है, आवाज उठानी है, सुशांत को न्याय दिलवाना है, सीबीआई को जगाना है। सीबीआई सो चुकी है, बिक चुकी है, जो भी है, बट यहां पे उन्हें एक्शन लेने की आवश्यकता है, क्योंकि इस देश की जनता को उन पे भरोसा है और अगर वो उनके भरोसे को ठोकर मारेंगे तो जनता भी उनको गिरा देगी, ये सरकार को गिरा देगी। अब समझ लो, इस वीडियो में इतना ही है, इसको आप शेयर कर दीजिए। जय हिंद।